इस सवाल में दिया गया है कि आपके पास एक रस्सी है या स्ट्रिंग है, मास m है उसका, लेंथ L है और इस एंड पर एक फोर्स लगा लगाया जा रहा है F, स्मूथ सरफेस है। तो जिस एंड पर फोर्स लगाया जा रहा है उससे x दूरी पर टेंशन कितनी होगी ये निकालनी है। तो सबसे पहले total mass is m, force is F, acceleration is F by m। पूरा ऑब्जेक्ट है जो पूरी रस्सी है इस एक्सेलरेशन से आगे बढ़ेगी, ठीक है। हमें टेंशन निकालनी है इस पॉइंट पे। अब देखें, इसको मैं अगर एक बॉडी कंसिडर कर लूं तो इस पॉइंट पर जो टेंशन फोर्स होगी वही इसको आगे मूव कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। अगर पूरे ऑब्जेक्ट की एक्सेलरेशन इतनी है तो इसके साथ ही मूव करेगा, इसकी एक्सेलरेशन भी जो ऑब्जेक्ट कंसिडरेशन में है इसकी एक्सेलरेशन भी यही रहेगी। इसका मास निकाल लेते हैं। टोटल मास यदि m है तो इस स्मॉल पार्ट का मास कैसे निकालेंगे? सबसे पहले mass per unit length, total mass m, length is L, तो मास पर यूनिट लेंथ आपने निकाल लिया m बाई एल, ठीक है। अब इस पार्ट की लेंथ कितनी है, L minus x, total L है तो ये L माइनस एक्स हो गई। ये क्या निकाल लिया हमने, इस पार्ट का मास निकाल लिया। सबसे पहले कंसिडर किया मास पर यूनिट लेंथ, फिर इसकी लेंथ मल्टीप्लाई कर दी L माइनस एक्स, ये टोटल मास आ गया। इनटू एक्सेलरेशन करेंगे, एक्सेलरेशन इज, ये आपने मास निकाला है इस पार्ट का और एक्सेलरेशन ये है। अगर आपको फोर्स निकालना है, टेंशन निकालनी है, tension is basically mass into acceleration, m by L, L minus x, F by m, m कटा, tension comes out to be L minus x by L into F. This is your tension force, F L minus x upon L. Option third is correct. वही सेम तरह का सवाल है, क्या एक कंप्लीट बॉडी का एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे? Total force upon total mass, ये आ गया। अब जिस पार्ट का हमें क्या निकालना है, जिस पार्ट पे टेंशन फोर्स निकालनी है, उससे पीछे वाले पार्ट का सारा मोशन उस टेंशन फोर्स के कारण हो रहा होता है। तो that tension force T equal to mass of the remaining part into acceleration. तो इस तरीके से आप इसकी वैल्यूज पुट करेंगे और बड़ी आसानी से आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं।